Hello guys, welcome to Arushi Shoshik. My name is Arushi Bansar and today's video is all about end screen YouTubers use on their YouTube videos. So guys, चलिए, आपको अब ये तो पता हो गाई कि end screen आखर होती क्या है, बट फिर भी लेकिन अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको इस वीडियो में जरूर बताऊं कि end screen होती क्या है, verbally भी और practically करके भी दिखाऊंगी कि that end screen आखर लगती कैसे है. ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बस इतना ही बोलूँगी कि मेरी जो previous वीडियो थी, वो थी How to use eye button on your YouTube videos. इसका link मैं आपको उपर eye button में दे दूँगी and end screen पे भी दे दूँगी and आपको ये वीडियो सरूर देखनी है क्योंकि ये वीडियो आपको बहुत help करने वाली है, बट लेकिन हाँ, ये वीडियो देखने के बाद देखना वो वीडियो, बिना skip करे and end तक सरूर देखना. चलिए, अब topic के बार में बात कर लेते हैं कि आखिर end screen होती क्या है, end screen वो screen होती है जो आपकी video के खतम होने से कुछ second पहले आपकी screen पे आती है, जिस पे कुछ videos suggest करी जाती है, वो videos आप खुद भी अपनी audience को, viewers को suggest कर सकते हैं, वहाँ पे option दिया गया होता है, नहीं तो कि कौनसी videos दिखानी है, वो आप completely YouTube के उपर छोड सकते हैं, कि YouTube का जो मन करें, YouTube को जो लगता है, आपकी बेस्ट वीडियो है, वो आपके viewers audience तक पुचा सकता है, आपको अपनी मर्जी से video सच्जेस करनी है, या YouTube पे छोड़ना है, that's your choice, या आपको पूरा क्लेर हो जाएगा जब मैं आपको practically बताऊंगी, आपको मैं स्क्रीन पे दिख रहा होगा, कि end screen आके होती क्या है, आप समझ कर होंगे, मैं किस चीज की बात कर रही हूँ, जो आप समझी गए होंगे, तो मैं आपको ये बताती हूँ, कि जो end screen है, जैसे मैंने का था, i button is very important tool, end screen भी similarly बहुत important tool है, क्योंकि ये आपकी किसी भी वीडियो को प्रमोट कर सकता है, आपकी किसी और वीडियो के through, ये basically आपके audience को suggest करता है, कि वो आपके चैनल पे से कुछ और वीडियो देखें, and not just videos, आप end screen के through, अपने चैनल को subscribe भी करवा सकते है, कैसे, ये मैं आपको बताऊंगी, practical में, So, अब हम verbally तो समझी चुके है, मैंने आपको समझा दिया है, बहुत अच्छे से, and हाँ, अब हम समझेंगे practically, तो मैं आप से इतनी ही गुजारिश करती हूं, that इस वीडियो को end तक देखना, और बीच में skip मत करना, बस इतना ही, and हाँ, अपनी अपनी screens खोलीजे, तो आप चलिए, आप सबसे विल अपना YouTube खोलीजे, अपनी screen पे, and फिर उसके बाद उपर तीन लाइन पे, प्रेस करिये, वह तीन लाइन पे प्रेस कर दिया, तो नीचे स्क्रोल करिये, नीचे स्क्रोल करते ही, आपको जाना है, creator studio में, and फिर जैसी creator studio खुल जाए, आपको content पे जाना है, अब आप content पे पहुच गए होंगे, I hope, I am sure that आप content की this, इस screen पे पहुची गए होंगे, and अब हम खोलेंगे, इसमें से कोई भी वीडियो जिस पे हमें end screen लगानी है, for example, हमें इस पे लगानी है, ये खोलिया हमने, अब हम यहां से right corner से scroll down करेंगे, ये हमें मि screen का button, and अब हमारी हां से end screen लगाने की प्रक्रिया चालो हो जाए, अब guys, I am sure that आप screen पे आगए होंगे, यहां पे उपर, top left पे लिखा है end screen, now, end screen, add करने के लिए, आप सबसे पहले जाए, elements पे, elements पे आप जैसी गए, आप सबसे पहले जाए, आप सबसे पहले आप सबस्क् आप करें, तो हम वीडियो पे गए, अब वीडियो यहां पे आप करने के हैं, most recent upload मतलब जो आपकी इससे सबसे पहली वीडियो थी, इससे पहले वाली जो वीडियो थी, latest वीडियो, वो यहां पे आचाएगी, best for viewers, यह YouTube automatically choose करेगा, कि आपके viewers के लिए best वीडियो कौन सी है, यह आएगा, choose specific video, यह हम को choose करेंगा, तो हम चलिए यह करते हैं, अब हमने यह click करा, यह यहां पे आगी video, and you will simply go to save, और यह हमारी end screen लग चुकी है, thank you so much guys, यहां तक वीडियो देखने के लिए, thank you, thank you, thank you, and हाँ, अगर अभी दब चानल को subscribe नहीं करा तो नीचे के subscribe कर क्योंकि मैं देख रही हूं, लोग वीडियो तो देखते हैं, बट subscribe नहीं करते हैं, चलो कोई बाती, subscribe नहीं करा, अब subscribe कर दो, subscribe कर दीचे, bell icon दबादीचे, and हाँ, Instagram पे follow भी कर दीचे, और हाँ, कोई doubt है, तो नीचे comment section में पूछ लिए, नहीं तो Instagram पूछ लिए, लिक में